हुआ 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 है तो आज के ऑनलें लैब कलाश में आप सोबों का स्वागत है जिसा कि ग्याद नहीं होगा आप लोगों को कि हमने कल जोगरफी के खंड खो जो हैं इसमें आपदा हैं उसके पाचमा शेप्टर का लास्ट पॉइंट प्रहाज यह थे और परमुख अस्मर ने तत जो था जो लास्ट पॉइंट के अंतरगती आते हैं उसमें से एक ही रिखाए थे और दूचार परमुख उसमें से हैं जिसको आज पहले हम नोट कराते हैं आप लोगों फिर अगला एका चलेगा तो बोर्ड पर हम कुछ जो परमुख अस्मर ने तत में से इंपोर्टेंट बच गया था उसको नोट कर दिये हैं आप लोग पहले इसको लिखिए दो नमर में है पी एस टी एन का पूरा नाम जहां पी फोर पबलीक, एस फोर स्विच्ट, टी फोर टेलिफोन, एन फोर नेटवर्ट होता है दूस तीसरा है कुशहा के पास कोशी बांध तूटने से सोला जीले, बेरानवे अपरखंद और पास पंद्रह सो अंठानवे गों परवावित हुए थे सर, दूब नमर में क्या है सर, अब चौथा लिखिये, भारत के 56 भूभाग भुक्कम परवावित है पासमा में लिखिये, एमेचोर का अर्थ गयरवानी जक पर्योजना के लिए रेडियो संचार का पर्योग कर्मा छठा नमर में लिखिये, भारत में दूरदर्शन, मोशम, विग्यान और आपदा समंधी चेतावनी देने के लिए इंडियन नेशनल सेटलाइट इसको कोस्ट में इंसेट लिखिये, लगाया गया है सत्मा नमर में लिखिये, संसाधनों की खोज एवं परबंधन के लिए परबंधन के लिए इंडियन रिमोट सेंसिंग सेटलाइट पुष्ट में आई आर एस पुष्बंध अस्थापिच किया गया है तो इस तरह से हमने जो पाचमा इकाई का कुछ पॉइंट बच गया था उसको आज हमने लिखा दिये तो अगला चप्तर है इकाई छो का नाम है आपदा हो साथित तो आगला चप्तर का नाम है आपदा और स्वहस्थित तो एक बार आपदा का स्थोहस्थित का क्या मतलब होता है उसको पर लिए आप लोग समझ लीजिए फिर इसका जो इंपोर्टेंट पॉइंट है ओंप बताएंगे कि अले देखिए आपदा आप लोग जानी चुके हैं कि जो बिना सोचना दिये जो घटना उपसित होती है उसको आपदा खाएंगे स्वह अच्टवित होता है स्वह jewित का मतलब होता हैं कि सींक अस्टवित कि या उसका च्हमता अरथाद कि सी बैटे या आपदा का जो परभाय क्यों शक्ति होती है उसे ही उसका स्वह अस्टवित कहा जाता है अब हुन Discovery इंपोछन पॉइंट इसका जो है उसको लिखाते हैं एक नमर में लिखिए धुक्कम का सोहस्तित दो नमर में लिखिए भूर्ष खलन क्या है तीन नमर में लिखिए भूर्ष खलन का सोहस्तित और चार नमर में लिखिए तुनामी का सोहस्तित पांच नमर में लिखिए तुनामी चैतर के तुनामी चैतर में ग्री निर्मा और चार नमर में लिखिए बाढ का सोहस्तित और साथ नमर में लिखिए सुखार का सोहस्तित और आज नमर में लिखिए सुखार में मिठिक के नमी को बनाई रखने का उपाए सर साथ नमर में क्या लिखिए है साथ नमर में लिखिए है सुखार का सोहस्तित आज नमर में लिखिए है सुखार में मिठिक की नमी को बनाई रखने का उपाए और नो नमर में लिखिए जल विभाजक छेत्र जल विभाजक छेत्र और दस नमर में जो लिखाएंगे वो शब को मालूम है पर्मु कस्मर नियकर इसको आप लोग नौट कर लिए अब आज का पॉइंट होगा भुकम का स्वास्तित इसको पहले आप लोग पोपी के बीज में लिखिए लिए भुकम का स्वास्तित पुकम का स्वास्तित इसको लिखने से पहले समझ लिए उसके बाद हम नोट कराएंगे भुकम का स्वास्तित अर्थार भुकम का क्या तागत है को कितना छती कर सकती है कितना परभाव डाल सकती है यहीं इसके अंत्रगत परहेंगे तो मैं बता दू आप लोग को भुकम बेप्राकृति का अबदा है जिसको आने से कोई रोक नहीं सकता है लेकिन इसके आने पर जब उचित परवंधन किया जाएगा उचित बेवस्था किया जाएगा तो इसे होने बादे छति को कम किया जा सकता है तो इस तरह से हमने भुकम का क्या सहस्थित है उसको बताया अब आप लोग इसको नोट कर देंजिए भुकम एक बहुत बरी एबाम अतियंत बिनास्कारी प्राकृतिक आपदा है भुकम आने पर कुछी छनों में इतनी बरवादी हो जाती है जिसकी कल्पना भी नहीं की जा सकती है हाँ पिर्थिवी पैर भुकम के संभावी छेत्र पता है लेकिन इसके आने का पुर्वा अनुमा ऐसे रिखना था पुर्वा अनुमा पुर्वा अनुमान नहीं लगाया जा सकता है अता भुकम संभावी छेत्र में हमेशा सतर्क रहना चाहिए तो हमने भुकम का स्वास्तित क्या है उसको बताया और लिखाया भी अब आप लोग को इस पर कहीं भी डौट है तो क्वेस्टन कर सकते हैं और पुर्वा अनुमान किसे कहते हैं कि पुर्वा अनुमान का मतलब हुआ पहले अनुमान लगा लेना बिनास्कारी सब क्या है अरे बिनास्कारी का मतलब हुआ कि बहुत पर्भाव डालने वाला अधिक बरवाद करने वाला उशी को बिनास्कारी कहा जाता है ठीक है सर्थ आज का समय समाप हो रहा है आज का क्लास स्थी पर अ